दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको बिहार की कला, भाषा, इतिहास एवं संस्कृति से तीसरे पार्ट का क्वेश्चन और इसका विवरण सहित उत्तर बताऊंगा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब जरूर करें। तो पहले आपको दो सीरीज में आपको अड़तीस क्वेश्चन तक बताया था, उनचालीस क्वेश्चन से शुरू करता हूँ। तो उनचालीसवां नंबर क्वेश्चन है, जट जटिन लोक नृत्य, लोक नाटक नृत्य जो है किस राज्य में विख्यात है? तो किस राज्य में विख्यात है ये? बिहार में विख्यात है। तो इसके बारे में थोड़ा सा विस्तार क्या कि जट जटिन जो है वो लोक नाटक नृत्य क्या है तो जानते हैं। तो बिहार में प्रत्येक वर्ष सावन से लेकर कार्तिक माह तक की पूर्णिमा अथवा उसके एक या दो पूर्व अथवा पश्चात मात्र अविवाहितों द्वारा अभिनीत इस लोक नाट्य नृत्य में जट जटिन के वैवाहिक जीवन को प्रदर्शित किया जाता है। तो किसके द्वारा किया जाता है? अविवाहितों द्वारा किया जाता है, यानी कि शादीशुदा द्वारा ये नहीं किया जाता है। वैवाहिक जीवन को प्रदर्शित किया जाता है जट जटिन के वैवाहिक जीवन को। तो क्या हो गया, चार आंसर हो गया इसका। बिहार की पेंटिंग विद्या कौन सी है? तो क्या हो जाएगा, मधुबनी। बिहार की पेंटिंग विद्या मधुबनी चित्रकला को कहा जाता है। यह मिथिलांचल की लोक कला के रूप में घर आंगन से विकसित चित्रकला शैली है। यह बिहार की दूसरी प्रमुख चित्रकला शैली है। अब इकतालीस नंबर देखते हैं, बिहार में धातु प्रस्तर युगीन अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो कहाँ से मिले हैं? चिरांद छपरा से मिले हैं। तो इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। बिहार के चिरांद छपरा नामक स्थान पर धातु प्रस्तर युगीन अवशेष मिले हैं। यहाँ उत्खनन में काले लाल मृदभांड प्राप्त हुए हैं। चिरांद की सभ्यता लगभग कितनी वर्ष पुरानी है? तो दो हज़ार ईस्वी वर्ष ईसा पूर्व है, जो कि लगभग पुरानी है। तो इकतालीस का क्या आंसर हो जाएगा? एक हो जाएगा। अब बयालीस नंबर देखते हैं, बिहार में मौर्यकालीन अभिलेख कहाँ से मिले हैं? तो तीनों जगह से मिले हैं। लौरिया अरेराज चंपारण में है, लौरिया नंदनगढ़ भी चंपारण, रामपुरवा भी चंपारण में है। तो ये तीनों है जो कि ये मौर्यकालीन अभिलेख है जो कि तीनों जगह मिले हैं, चंपारण में है। तैंतालीस नंबर, बिहार के गया जिले के अफसर से प्राप्त अभिलेख में किस राजवंश के बारे में जानकारी मिलती है? तो परवर्ती गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है। तो बिहार के गया जिले के अफसर से प्राप्त अभिलेख में परवर्ती गुप्त वंश के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। इस राजवंश का अंतिम सम्राट कौन था? जीवित गुप्त था। तो ये एक आंसर हो गया। बिहार प्रांत के आरा से प्राप्त देववर्णा का लेख तथा शाहपुर पटना एवं मंदार भागलपुर से प्राप्त लेखों में किस युग की जानकारी मिलती है? तो किसी इसमें भी है जो कि परवर्ती गुप्त वंश के बारे में जो कि जानकारी मिलती है। देववर्णा का अभिलेख है जो कि आरा में है, जीवित गुप्त को परम भट्टारक महाराधिराज परमेश्वर कहा गया है। तो ये क्या हो गया, चौवालीस का चार हो गया। पैंतालीस नंबर देखते हैं, पाल शासकों के बारे में किस अभिलेख से जानकारी मिलती है? तो तीनों से मिलती है, देवपाल के मुंगेर अभिलेख, नारायण पाल का भागलपुर ताम्रपत्र अभिलेख और महिपाल प्रथम के नालंदा एवं मुजफ्फरपुर अभिलेख से जो कि प्राप्त होता है। तो गोपाल पाल वंश में गोपाल वंश का इसका संस्थापक था और देवपाल इस वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। छियालीसवां नंबर, बिहार के सर्वाधिक प्राचीन साहित्यिक स्रोत कौन सा है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन सा है? शतपथ ब्राह्मण है। बिहार के संदर्भ में प्रथम जानकारी हमें शतपथ ब्राह्मण से मिलती है। इसमें माधव विदेह नामक राजा का उल्लेख है, जिसने मिथिला के गौरवशाली साम्राज्य को आधारशिला रखी। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? तीन हो जाएगा, शतपथ ब्राह्मण। फिर सैंतालीस नंबर, बिहार में स्थित महाजनपदों के बारे में कहाँ से जानकारी मिलती है? तो अंगुत्तर निकाय से मिलती है। तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में सोलह महाजनपदों के अस्तित्व का उल्लेख बौद्ध ग्रंथ के अंगुत्तर निकाय में प्राप्त होता है। इन महाजनपदों में सर्वाधिक शक्तिशाली मगध था। जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में भी हमें सोलह महाजनपदों की जानकारी उपलब्ध कराता है। इन सोलह महाजनपदों में अस्मक एकमात्र महाजनपद था जो दक्षिण भारत में गोदावरी नदी के तट पर स्थित था। तो इससे कई Objective हो गए। अंगुत्तर निकाय किससे? बौद्ध धर्म से संबंधित है। सबसे शक्तिशाली मगध महाजनपद में कौन था? तो मगध था। और जैन ग्रंथ भगवती में इस सूत्र में भी है सोलह महाजनपद की जानकारी उपलब्ध है। और सब दक्षिण में मात्र एकमात्र महाजनपद कौन था? अस्मक था, जिसकी राजधानी पोटली थी। वो किस नदी के किनारे स्थित था? तो गोदावरी नदी के तट पर स्थित था दक्षिण भारत में। तो इतनी Objective हो गई। अड़तालीस नंबर, नालंदा के सराय टीला में उत्खनन से क्या प्राप्त हुआ है? तो पाल काल का बौद्ध विहार। अब इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। नालंदा के सराय टीले में उत्खनन से पाल का काल का बौद्ध विहार प्राप्त हुआ, तो तीन नंबर हो जाएगा। उनचास, बौद्ध साहित्य विनय पिटक एवं दीर्घ निकाय से किसके बारे में जानकारी मिलती है? तो मगध के राजतंत्र एवं वैशाली के गणतंत्रों के बारे में, दूसरा मौर्योत्तर बिहार के बारे में। तो क्या हो जाएगा? तीन हो जाएगा, उपयुक्त एक और एवं दो दोनों के बारे में। तो क्या है कि मगध है जो कि बौद्ध धर्म के जो है वो कितने भागों में बांटा गया? विनय पिटक। तो विनय पिटक क्या है? बुद्ध के वचन का उसमें वर्णन है। सॉरी, सूत पिटक में बुद्ध के वचन का वर्णन, विनय पिटक में क्या वर्णन है? संघ के नियम का वर्णन है। और अभिधम्म पिटक में पहली दो पिटकों का दार्शनिक विवेचन है। तो तीन भागों में जो कि पिटक है जो कि बौद्ध धर्म को विभाजित कौन कौन? सूत पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। तो सूत पिटक में बुद्ध के वचन, विनय पिटक में संघ के नियम और अभिधम्म पिटक दोनों पिटकों के दार्शनिक विवेचन है। अब पचास नंबर देखते हैं।
बिहार में बड़े पैमाने पर उत्खनन कार्य करवाने वाला तथा कई प्राचीन स्थलों की खोज करने वाले पुरातत्ववेत्ता कौन थे? तो उनका क्या नाम था? व्हीलर थे, मार्टिनर व्हीलर। बिहार में बड़े पैमाने पर उत्खनन कार्य करवाने तथा कई प्राचीन स्थलों की खोज करने वाले पुरातत्ववेत्ता कौन थे? तो मार्टिन व्हीलर थे। इक्यावन नंबर, नालंदा में स्थित बड़ा गांव नालंदा बिहार जिसको का पता किसने लगाया था? तो कनिंघम ने लगाया था। कनिंघम ने बोध गया के मंदिर को भी खोजा था। बावन नंबर देखते हैं, पुरातत्ववेत्ता कनिंघम ने बिहार में क्या क्या खोज किया था? तो ये तीनों केसरिया स्तूप जो चंपारण में है, लौरिया राज का अशोक स्तंभ भी चंपारण, बसाड़ के अवशेषों के आधार पर वैशाली के प्राचीन स्थल की खोज किया था। तो क्या हो गया इसका? बावन का चार हो गया, ये जो कि चारों खोजा था। अब है आपको तिरपन नंबर देखते हैं। विदेह के राजा जनक ने निष्क या स्वर्ण का या सतनाम उपहार में दिए, वह किस ग्रंथ में वर्णित है? तो शतपथ ब्राह्मण में वर्णित है। तो बिहार के संदर्भ में प्रथम हमें जानकारी जो मिलती है वो शतपथ ब्राह्मण से मिलती है। विदेह के राजा जनक ने निष्क या स्वर्ण या सतनाम उपहार में दिए, यह शतपथ ब्राह्मण में मिलती है। विदेह राजा जनक इस साम्राज्य के सर्वाधिक यशस्वी सम्राट हुए। कहा जाता है कि तत्कालीन भारत में मिथिला सर्वाधिक सुसंस्कृत एवं सभ्य राज्य था। चौवन नंबर देखते हैं, बिहार से प्राप्त मौर्य अभिलेखों की लिपि कौन सी है? तो कौन सी है? ब्राह्मी है। तो बिहार से प्राप्त मौर्य अभिलेखों के लेख ब्राह्मी लिपि में उत्कीर्ण है। इन अभिलेखों को सर्वप्रथम अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ने में सफलता हासिल की थी। तो तीन हो गया चौवन का। पचपन, सिथर उल मुताखरीन की रचना किसने की थी? तो बीपीएससी में खासकर इस तरह के प्रश्न आते हैं, तो आप इसको इग्नोर ना करें, क्योंकि एक ऐसा रहता है जो बहुत कम लोग सही बना पाते हैं रचना का। तो सिथर उल मुताखरीन की रचना किसने की थी? तो गुलाम हुसैन तबतबाई ने की थी। इससे मध्य, इसमें क्या है, मध्यकालीन बिहार के साहित्यिक क्षेत्र की जानकारी ज्ञात होता है। छप्पन नंबर देखते हैं, किसको है जो कि कौन है जो कि रचनाकार हैं? तो क्या आंसर है? सीरियली बाई है। रियाज उस तालीन क्या गुलाम हुसैन सलीम ने लिखा है। उसी तरह तारीख शेरशाही क्या हो गया? अब्बास सरवानी हो गया। बाकियत मुस्ताकी क्या हो गया? रिजकुल्ला हो गया। अफसानाए जहाँ क्या हो गया? शेख कबीर हो गया। तो ये एक दो तीन चार सीरियली हो गया। उसके बाद मुल्ला बहबहानी किस देश के यात्री थे? तो ईरान के थे। तो थोड़ा विस्तार से जानते हैं इनके बारे में। मुल्ला बहबहानी नामक ईरानी यात्री ने 1807 ईस्वी, 1808 ईस्वी, 1809 ईस्वी में तीन बार बिहार की यात्रा की थी। उसने अपने यात्रा वृत्तांत मिरात ये अहनल ए जहांनामा में तत्कालीन बिहार की विस्तृत जानकारी दी है।
उसके समय में पटना अजीमाबाद के नाम से जाना जाता था। वह पटना को जैतुल हिंद या भारत का स्वर्ग कहता था। तो इसका क्या हो गया संतावन का तीन हो गया। प्रसिद्ध बौद्ध सारिपुत्र का जन्म कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था इसका? वैशाली में हुआ था, दो आंसर हो जाएगा। कौटिल्य के कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया? तो राजनीतिक जीवन पर प्रकाश डाला गया है। कौटिल्य का अर्थशास्त्र है जो कि राजनीति से संबंधित संस्कृत भाषा का एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है। तो क्या हो जाएगा? दो हो जाएगा। अपसड़ गया से प्राप्त एक मंदिर भव भग्नावशेष प्राप्त हुआ है। इसके दीवारों पर किस कथा का दृश्य अंकित है? तो नल दमयंती के प्रणय गाथा है। तो क्या है, गया के अवसर में एक मंदिर में क्या हुआ? तो ये क्या हो गया, नल दमयंती के प्रणय गाथा इसमें अंकित है। इकसठ नंबर, बिहार में आदि मानव के उपस्थिति के आरंभिक साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए? तो गया एवं सारण से प्राप्त हुए हैं। तो इसके बारे में जानते हैं। बिहार में आदि मानव के उपस्थिति के आरंभिक साक्ष्य गया एवं सारण से प्राप्त हुए। इनका काल पच्चीस सौ ईस्वी पूर्व से पंद्रह सौ ईसा पूर्व निर्धारित किया गया है। इन साक्ष्यों से आदि मानव के विकास और रहन सहन का पता चलता है। तो इकसठ का तीन हो गया। बासठ, बिहार में आदि मानव की उपस्थिति के आरंभिक साक्ष्य किस युग से प्राप्त हुए? तो हड़प्पा से प्राप्त हुए हैं। तो बिहार में आदि मानव के उपस्थिति का आरंभिक साक्ष्य हड़प्पा युग में वही पच्चीस सौ ईसा पूर्व से पंद्रह सौ ईसा पूर्व है जो कि निर्धारित किया गया है। तो कहाँ से तो ये काल क्या था? हड़प्पा का काल था। तो क्या होगा? चार हो जाएगा। बिहार में मध्यवर्ती प्रस्तर युग के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो मुंगेर से मिले हैं। तो इसके बारे में जानते हैं। बिहार में मध्यवर्ती प्रस्तर युग के साक्ष्य मुंगेर से प्राप्त हुए। मध्यवर्ती प्रस्तर युग कब से कब तक था? आठ हजार ईसा पूर्व से चार हजार ईसा पूर्व तक विस्तीर्ण है। इस काल में प्रयोग किए जाने वाले औजार अत्यधिक लघु आकार के होते थे, इसलिए इनको इन्हें माइक्रोलिथ कहा जाता था। तो क्या हो गया तिरसठ का तीन हो गया। चौसठ नंबर देखते हैं। बिहार में चिरांद जो सारण में है एवं चेचर वैशाली से किस युग के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो पूर्व प्रस्तर के। पूर्व प्रस्तर हम इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। बिहार में चिरांद एवं चेचर से पूर्व प्रस्तर के युग अवशेष प्राप्त हुए। इस काल के मानव का जीवन यापन शिकार और खाद्य संग्रह पर आधारित था, इसलिए इस काल को आखेटक और खाद्य संग्राहक काल भी कहा जाता है। बिहार में ताम्र प्रस्तर युग के परवर्ती चरण के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? तो चिरांद सारण से। बिहार के सारण जिले के चिरांद नामक स्थान पर ताम्र प्रस्तर युग के परवर्ती चरण के अवशेष उत्खनन प्राप्त हुए हैं। छियासठ, बिहार सहित पूर्वी भारत में आर्यों का आगमन किस काल में हुआ था? तो उत्तर वैदिक काल में हुआ था। उत्तर वैदिक काल कब से कब तक? एक हजार से छह सौ ईसा पूर्व में बिहार सहित पूर्वी भारत में आर्यों का आगमन हुआ था, जिसमें लौह प्रौद्योगिकी निर्णायक साबित हुई थी। लोहे की कुल्हाड़ियों ने आर्यों को घने जंगलों को काट कर यहाँ बसने में सहायता की थी। तो ये आपको हो गया आज का तीसरा पार्ट, बिहार की कला संस्कृति इतिहास के बारे में। तो और चौथा सीरीज भी लाऊंगा, और भी कई प्रश्न हैं तो आपको विस्तार पूर्वक बताने से आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। इससे कई सारे Objective बिहार से संबंधित बन रहे हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।